जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 19 जुलाई और 20 जुलाई 2022 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस ग्रह का प्रभाव आपकी जीवन पर सबसे ज्यादा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से इन दो दिनों के बारे में। शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो चलिए पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र, योग के बारे में जान लेते हैं। 19 जुलाई मंगलवार का दिन है और ये जो मंगलवार का दिन है ये सावन का मंगलवार है, यानी मंगला गौरी का व्रत है। कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि सुबह सात उनचास तक। उत्तर भाद्रपद नक्षत्र रहेगा। अतिगण नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा मीन राशि में है, गजकेसरी योग बना रहे हैं। सूर्य कर्क राशि में बुधादित्य योग बना रहे हैं पुनर्वसु नक्षत्र में। दो योग भी बने हैं, सर्वार्थ सिद्धि योग बना है इस दिन, रवि योग भी बना है और अभिजीत मुहूर्त है दोपहर 12 बजे से बारह बजकर पचपन मिनट तक। 20 जुलाई ये बुधवार का दिन, कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि, रेवती नक्षत्र रहेगा। सुकर्मा नाम का योग है। चंद्रमा मीन राशि में ही है, सूर्य कर्क राशि में है, लेकिन इस दिन सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन है। सूर्य पुनर्वसु नक्षत्र से निकलकर पुष्य नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। बड़ा ही उत्तम ये जो पुष्य नक्षत्र है, 27 नक्षत्रों में से बड़ा ही शुभ नक्षत्र माना जाता है। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण नक्षत्र का परिवर्तन है। रवि योग रहेगा इस दिन और अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है। तो ये हो गई ग्रहों की स्थिति। अब इन्हीं के आधार पर जानेंगे कि ये जो दो दिन हैं ये आपके लिए कैसे रहेंगे, ग्रहों का प्रभाव क्या होगा, नक्षत्रों का क्या प्रभाव होगा, किस तरह के परिवर्तन आप अपने कामकाजी जीवन में देख सकते हैं। तो चलिए विस्तार से जानते हैं। पहले 19 जुलाई के बारे में जानेंगे और ये जो राशिफल है चंद्र राशि पर आधारित है, बाकी ग्रहों की भी स्थिति मायने रखती है। तो 19 जुलाई का दिन कुंभ राशि के जातकों के लिए ऐसी चीजों की तरफ, ऐसी गतिविधियों की तरफ ज्यादा भागीदारी करने के लिए होगा जो आपकी ऊर्जा को बढ़ाने का काम करते हैं। जैसे आप आउटडोर गतिविधियों से जुड़ सकते हैं, आप कुछ स्पोर्ट्स से जुड़ सकते हैं, ताकि अपनी खोई हुई जो एनर्जी है आपकी उसको फिर से इकट्ठा आप कर सकें। आज आपको आर्थिक लाभ होने की संभावनाएं बहुत अच्छी बनती नजर आ रही हैं और वो भी आपकी संतान की वजह से, या फिर अगर आपकी संतान वर्किंग है, आपकी संतान जॉब करती है, तो वहां उनके लिए लाभ की स्थितियां बेहद अच्छी बनी हुई हैं। इससे आपको काफी खुशी भी होने वाली है।
अगर आप परिवार के सदस्यों के साथ समय नहीं बिता पा रहे हैं किसी कारणवश, कामकाज ज्यादा है, उनके साथ बैठने का आपको वक्त नहीं मिल रहा है, तो आप सबसे पहले उनके साथ वक्त बिताएँ। अपने इस बिजी शेड्यूल में से थोड़ा सा समय जरूर निकालें अपनों के साथ बैठने के लिए। आज मंगलवार का दिन भी है और मंगलवार का दिन जो है ये मंगला गौरी व्रत के लिए जाना जाता है। माँ पार्वती की पूजा आराधना की जाती है। इस दिन इच्छा पूर्ति का दिन भी माना जाता है ये। अगर आप प्रेम विवाह करना चाहते हैं या फिर आपका विवाह नहीं हो रहा है, विवाह करना चाहते हैं, विवाह में बाधाएं आ रही हैं, इस तरह की सभी जुड़ी हुई परेशानियों का अंत इस दिन माँ पार्वती इस दिन का व्रत करने से देते हैं। मंगला गौरी का व्रत करें, कन्याएं भी कर सकती हैं, पुरुष भी कर सकते हैं और जो अविवाहित कन्या है वो अपने विवाह की कामना के लिए कर सकती हैं। विवाहित महिलाएं भी इस व्रत को कर सकती हैं सुख समृद्धि की कामना के लिए। बहुत उत्तम ये दिन होता है। इस दिन आपको व्रत जरूर करना चाहिए। माँ पार्वती की कृपा से आपकी हर एक इच्छा पूरी होगी। आप अपनी जिम्मेदारियों का बखूबी आज वहन करेंगे और कुछ लोगों को तो आज, कुछ को तो पहली नजर में किसी से प्यार हो सकता है, तो थोड़ा सा संभल कर जरूर रहें। आज आपकी आय में वृद्धि होगी और प्रतिष्ठा भी बढ़ती हुई दिख रही है। किसी नए काम के आगाज के लिए आप पहले उसके अनु, अनुभवी लोगों से बात कर लें तो अच्छा रहेगा। अगर किसी काम की शुरुआत कर रहे हैं या फिर आपने रिसेंटली कोई काम शुरू किया है, तब भी आपको कुछ अनुभवी लोगों से समय समय पर मिलते रहना चाहिए ताकि आप उसमें कुछ ऐसी चीजों को जोड़ सकें जो आपको आगे चलकर प्रॉफिट दे सकें या फिर आपको उस चीज के बारे में हर एक चीज पता हो अपने काम के बारे में। दिन फेवरेबल है और एनर्जी देने वाला भी है, तो इस एनर्जी का भरपूर इस्तेमाल करें। परिवार में सुख शांति बनी रहेगी, बस उनके साथ थोड़ा वक्त बिताएं, आनंद की अनुभूति होगी। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात भी हो सकती है, किसी खास विषय पर उनसे बातचीत भी हो सकती है। शाम को अपने बच्चों को कहीं घुमाने लेकर जाएं, चाहे बाहर जाएं, चाहे मंदिर ही जाएं, लेकिन कहीं ना कहीं आपको जरूर जाना चाहिए। जो इस राशि के अधिकारी हैं वो आज आपसे बड़े प्रसन्न रहने वाले हैं। आज अधिकारियों की वाहवाही लूटने का दिन भी है। और अगर आपके पास आसपास कहीं मंदिर है या फिर आप जा सकते हैं तो मंदिर की साफ सफाई में अपना सहयोग जरूर दें। सावन का महीना चल रहा है और इस दौरान तो किया गया हर एक दान पुण्य का कार्य, हर एक काम आपको बड़ी ही सिद्ध बनाने वाला हो सकता है। लव रिलेशन अच्छे रहेंगे, आ, कुछ जीवन साथी के साथ नया प्लान कर सकते हैं और ये नई प्लानिंग आपके लिए काफी उत्तम भी रहेगी। अब 20 जुलाई के बारे में जानेंगे। 20 जुलाई एक तो सूर्य का नक्षत्र परिवर्तन है, पुष्य नक्षत्र में सूर्य प्रवेश करने वाले हैं और सूर्य का ये नक्षत्र परिवर्तन कई मायनों में विशेष होने वाला है। तो किस तरह से विशेष होगा ये मैं आपको अगली वीडियो में बना बताऊंगी, लेकिन फिलहाल आज का जो दिन है, ये जो 20 जुलाई का दिन है, इस दिन 20 जुलाई के दिन चंद्रमा जो है वो मीन राशि में ही रहेंगे और आपके लिए दिन जो है वो शानदार बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी आपका अच्छा रहेगा। रोज़मर्रा के कामों से आपको फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है। कारोबार में पैसा लगाने के बारे में आज आप सोच सकते हैं कि आप अपने बिज़नेस में थोड़ा पैसा इन्वेस्ट करें ताकि आप उसको ज़्यादा अच्छे से आगे तक लेकर जा सकें। आपको कई नए काम करने के मौके भी मिलेंगे जिनमें आपको सफलता मिलेगी। दूसरों की मदद के लिए आप हमेशा तैयार रहते हैं और यही जो आपकी एक क्वालिटी है, ये लोगों के सामने निखर कर आएगी। परिवार में लाभ की स्थितियाँ बनती दिख रही हैं। रचनात्मक कामों से फ़ायदा होता हुआ दिख रहा है। मौज मस्ती के मौके भी मिलेंगे कामकाज के साथ साथ। आज घर में कुछ शुभ कार्य हो सकता है, कुछ शुभ प्रसंग का आयोजन हो सकता है। और अगर आपका कहीं धन था तो उसे आप वापस पाना चाह रहे थे तो आज थोड़ी कोशिशों से वापस मिल सकता है। लव लाइफ के लिए आज दिन उत्तम रहेगा। आपसी संबंध मधुर बनेंगे। ससुराल पक्ष में अगर किसी तरह का कुछ नोकझोंक चल रही थी तो वो बिगड़े संबंध भी मज़बूत हो सकते हैं। शाम का समय आप दोस्तों के साथ भी बिता सकते हैं। दोस्तों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। सुबह 10 बजे से और दोपहर दो बजे तक का समय बहुत अच्छा अच्छा है अगर आप किसी महत्वपूर्ण कार्य को करना चाहते हैं तो। तो ये जो समय होगा, ये बेहद अच्छा होगा। अब स्टूडेंट्स के अगर देखें तो देखिए आपको अपने करियर को अगर आगे, अपने करियर की अगर आप अच्छी शुरुआत करनी है तो आज आपको पढ़ाई पर ज़्यादा ध्यान देना होगा। और अगर आपने कोई नया स्टार्टअप शुरू किया है तो वहाँ से आज आपको बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। बस चिंता नहीं करनी है किसी भी चीज़ की, कैसी भी स्थिति हो चिंता ना करें, बस अपने काम पर ध्यान दें, वो काम आपको आगे लेकर जाएगा। धन कमाने के सकारात्मक विचार आपके पास बनते रहेंगे और फिक्स्ड डिपॉजिट आपके लिए बड़ा फ़ायदेमंद साबित होने वाला है। तो कुल मिलाकर अच्छे दिन हैं, इन दिनों का फ़ायदा उठाएँ, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।